ओम शांति। बाबा की साकार मुरली है October twenty second twenty twenty four, BapDada Madhuban. प्रातः मुरली है और शिव बाबा के महावाक्य है। मुरली का सार है, मीठे बच्चे, बाप तुम्हें जो नॉलेज पढ़ाते हैं इसमें रिद्धि सिद्धि की बात नहीं। जो दुनिया में कहते हैं, जादू दिखाते हैं, कोई क्या क्या निकालते रहते, बाबा के यहाँ कोई फिजिकल चीज़ की बात नहीं। पढ़ाई में कोई छू मंत्र से काम नहीं चलता है। पढ़ाई में मेहनत करनी पड़ती है, पास होना पड़ता है, एडमिशन लेना पड़ता है, कोई जादू से वहाँ काम नहीं होता है। तो ये पढ़ाई है, इसलिए छू मंत्र की कोई बात ही नहीं। प्रश्न है, देवताओं को अकलमंद कहेंगे, मनुष्यों को नहीं क्यों? उत्तर है, क्योंकि देवता ये है सर्वगुण संपन्न और मनुष्यों में कोई भी गुण नहीं है। बात कहते देवता ये क्या है? सर्वगुण संपन्न है, मनुष्य में कोई भी गुण नहीं। इसलिए बाबा कहते हैं क्या बनो, सर्वगुण संपन्न बनो। <clears throat> तो बाबा कहते हैं कि देवता ये अक्लमंद है तब तो मनुष्य उनकी पूजा करते हैं। उनकी बैटरी चार्ज है, आत्मा की जो बैटरी है फुल पावर है, परमात्मा के समान है, इसलिए उन्हें वर्थ पाउंड कहा जाता है। जब बैटरी discharge होती है, व्यर्थ पैनी बन जाते हैं, तब कहेंगे बेअकल। वही है आत्मा, तो वही है। शरीर बदलते बदलते जब नीचे आ जाते हैं, पूरी की पूरी बैटरी discharge होता जाती है, पावरलेस बन जाते हैं, मतलब पावरलेस मतलब बेअकल। ओम शांति। बाप ने बच्चों को समझाया है कि यह पाठशाला है, ये कोई सत्संग नहीं है जो दुनिया में चलता है वैसा कोई भी आकर बैठ नहीं सकता है। बाबा कहते सात दिन का कोर्स करे फिर बैठे तो ही समझ में आएगा, बाकी कुछ समझ में नहीं आएगा। इसलिए बाबा कहते पाठशाला है जहाँ एम ऑब्जेक्टिव होती है। यह पढ़ाई है, इस पढ़ाई से यह पद प्राप्त होता है। इनको स्कूल या यूनिवर्सिटी समझना चाहिए। कौन सा पद? लक्ष्मी नारायण का पद। यहाँ दूर दूर से पढ़ने के लिए आते हैं। क्या पढ़ने आते हैं? अभी तो कोने कोने में सेंटर है, मगर फॉरेन कंट्रीज में दूर दूर अभी भी पढ़ता है ना। बाबा कहता है हर कोने में सेंटर हो जाएगा। इसलिए बाबा कहते देंगे आपको, क्योंकि सेंटर हम घर पर नहीं चला सकते है ना, बाहर चला सकते हैं। लोग जगह देंगे, ऑफर करेंगे, खोलो यहाँ से। जैसे आजकल इंडिया में हो रहा है, तो भी ब्रह्मा कुमारी एक्सेप्ट नहीं कर रही है। एक दिन ऐसा यहाँ भी आएगा, थोड़ा वेट करना है, धीरे धरना। इसलिए बाबा कहते हैं क्या पढ़ने आते हैं, यह एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में है।
हम पढ़ाई पढ़ने के लिए आते हैं, पढ़ाने वाले को टीचर कहा जाता है। स्कूल की बातें, कॉलेज की बातें, यूनिवर्सिटी की बातें। वैसे यहाँ भी क्या है, ये पाठशाला है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है। भगवान वाच है भी गीता। कहाँ है गीता में ही सिर्फ है भगवान वाच, दूसरी कोई बात नहीं है। गीता पढ़ाने वाले का पुस्तक है, परंतु पुस्तक आदि कोई पढ़ाते नहीं है। गीता कोई हाथ में नहीं है। परमात्मा तो ज्ञान का सागर है, वो पुस्तक क्यों उठाएगा, उनको जरूरत ही नहीं है। यह तो भगवान उवाच है, बोला है, लिखा नहीं है। मनुष्य को भगवान नहीं कहा जाता। भगवान ऊंचते ऊंच है, एक सर्वोच्च है, जिसका कोई माता पिता शिक्षक गुरु नहीं, जिसको अपना शरीर नहीं है, ड्रामा से परे है, कर्म बंधन से परे है, सर्वोच्च। मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन, यह है सारी यूनिवर्स, पूरी दुनिया ये है। खेल कोई सूक्ष्म वतन व मूल वतन में नहीं चलता है, नाटक यहाँ ही चलता है, ये अर्थ पर ही चलता है, ये पृथ्वी के ऊपर ही नाटक चलता है। इसलिए शेक्सपियर ने क्या कहा, we are all actors on this world drama stage. हम अपना अपना किरदार निभा रहे हैं, दूसरा कुछ नहीं कर रहे, जो भी निभा रहे, कोई अच्छा निभाता है, कोई बुरा निभाता है, जिसको जो मिला है वो ही वो निभाएगा, उनको निभाना पड़ेगा। इसलिए बाबा कहते हैं कि नाटक यहाँ ही चलता है, सूक्ष्म वतन में नहीं चलता जहाँ मूवी है, निराकारी वतन में भी नहीं चलता जहाँ सिर्फ आत्मा है। चौरासी का चक्कर भी यहाँ है, इनको ही कहा जाता है चौरासी के चक्र का नाटक। यह बना बनाया खेल है, हमने ही बनाया था और हम ही बना रहे हैं, बना बनाया। यह बड़ी समझने की बात है। क्यों? क्योंकि उच्च ते उच्च भगवान, उनकी तुमको मत मिलती है। ये कोई मनुष्य की मनमत व परमत नहीं, ये परमात्मा की श्रीमत है। दूसरी तो कोई वस्तु है नहीं। परमात्मा का रोल ही ये है क्या, कहीं भी इंटरफियर नहीं करना, कोई भी लॉ के अंदर, चाहे नेचुरल लॉ हो, लॉ ऑफ नेचर हो, या तो लॉ ऑफ कर्म हो, किसी में भी परमात्मा इंटरफियर नहीं करते। उनका रोल सिर्फ यही है, ज्ञान देना और समझ से शक्ति देना। लेना नहीं लेना हमारी चॉइस है, लेंगे कर्म करेंगे तो मिलेगा, बाकी कुछ मिलेगा नहीं। इसलिए बाबा कहते दूसरी कोई वस्तु यहाँ फिजिकल चीज़ है नहीं। एक को ही कहा जाता है सर्वशक्तिमान, वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी।
अथॉरिटी का भी अर्थ खुद समझाते। कौन सी अथॉरिटी? शास्त्र की अथॉरिटी की बात नहीं है। ये मनुष्य नहीं समझते क्योंकि वह सब है तमो प्रधान। इसको कहा ही जाता है कलयुग। लास्ट स्टेज पर सब आत्माएं आ जाती। ऐसे नहीं कि कोई के लिए कलयुग है, कोई के लिए सतयुग है, कोई के लिए त्रेता है, नहीं। जैसा जैसा मनुष्य आत्माएं गिरती है उसके आधार पर ही पूरा का पूरा युग बदल जाता है। और गिरावट हमारे से ही होती है और ऊपर चढ़ना भी हमारे से ही होता है। हम क्या है, हीरो हीरोइन पार्टधारी है पूरे ड्रामा के अंदर। इसलिए सतयुग होगा तो सब देवता, त्रेता युग होगा तो सब क्षत्रिय, कलयुग होगा तो सब शूद्र, कोई बीच में आएगा ही नहीं दूसरा। इसलिए बाबा कहते नहीं, कब की जबकि अभी है ही नरक, तो कोई भी मनुष्य ऐसे नहीं कर सकता कि हमारे लिए स्वर्ग है, क्योंकि हमारे पास धन दौलत बहुत है। धन दौलत से स्वर्ग का कोई ज़्यादा रिश्ता नहीं, क्योंकि वहाँ अकी चार धन है, वैल्यू नहीं है सोने की भी। इसलिए सब चाहिए, हेल्थ भी चाहिए, वेल्थ भी चाहिए और हैप्पीनेस भी चाहिए। इसलिए बाबा का धन दौलत, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ स्वर्ग है, यह हो ही नहीं सकता। यह तो बना बनाया खेल है। सतयुग पास्ट हो गया, इस समय तो हो भी नहीं सकता। हिस्ट्री है, हिस्ट्री मस्ट बी रिपीटेड। इसलिए जब हो गया फिर से नहीं हो सकता जब तक उसका समय न आए तब तक। यह सब समझने की बातें हैं। बाप बैठ सब बातें समझाते। सतयुग में इनका राज्य था। भारतवासी उस समय सतयुगी कहलाते थे। सतयुग के अंदर देवी देवता अभी जरूर कलयुगी कहलाएंगे। सतयुगी थे तो उसको स्वर्ग कहा जाता था। जैसी आत्मा की स्टेज वैसे ही समय की स्थिति के अनुसार पूरी दुनिया की भी वही स्टेज। सतो प्रधान है आत्मा तो स्वर्ग है। मेरे पास तो बहुत संपत्ति, इसलिए मैं स्वर्ग में हूँ, परंतु विवेक कहता है कि नहीं, यह तो है ही नरक। स्वर्ग का मतलब full of peace, prosperity, happiness. यहाँ किसी के पास धन है तो हेल्थ नहीं है, वेल्थ है तो हेल्थ नहीं है, हेल्थ है तो वेल्थ नहीं है, दोनों है तो भी हैप्पीनेस। इसको स्वर्ग कहा ही नहीं जा सकता। इसलिए बाबा कहते हैं यह तो है ही नर्क, बल किसके पास दस बीस लाख हो, परंतु यह है ही रोगी दुनिया। कभी भी रोग आ सकता है, कभी भी एक्सीडेंट हो सकता है। सतयुग को कहेंगे निरोगी दुनिया। दुनिया वही यही है, यहाँ ही दुनिया चलती है, पूरे वर्ल्ड पर ही ड्रामा चलता है, मगर समय के अनुसार पूरा का पूरा परिवर्तन होता ही रहता है। नेचुरल लॉ है, एवरीथिंग चेंजेस एक्सेप्ट चेंज। इसको बुद्धिज्म कहता है लॉ ऑफ इम्परमेनेंसी। कोई भी चीज़ यहाँ परमानेंट है ही नहीं।
इसलिए बाबा कहता है ये नर्क। <clears throat> सतयुग में इनको योगी दुनिया कहेंगे, कलयुग में भोगी दुनिया कहा जाता है। दुनिया यही है, फर्क इतना ही है। सतयुग को कहेंगे निरोगी दुनिया, दुनिया तो यही है बाबा कहते हैं। वहाँ है योगी क्योंकि विकार का भोग विलास नहीं होता है। तो यह स्कूल है, इसमें शक्ति की बात नहीं है, कोई जादू मंत्र, कोई ट्रांसफॉर्मेशन कर देना कोई मंत्र से, इसकी बात नहीं है। टीचर शक्ति दिखलाते हैं क्या? अब कहते हैं टीचर स्कूल के अंदर एम ऑब्जेक्टिव एम ऑब्जेक्ट रहता है, हम फलाना बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, साइंटिस्ट बनेंगे, जो भी है। तुम इस पढ़ाई से मनुष्य से देवता बनते हो। ऐसे नहीं कि कोई जादू छू मंत्र व रिद्धि सिद्धि की बात है, या कोई वो बात बाबा कहते हैं ना, यदि रिद्धि सिद्धि चाहे तो दुनिया में जाकर लो, मैं कोई छू मंत्र करने वाला नहीं। मेहनत करोगे तो ही फल मिलेगा, क्योंकि कर्म का लॉ है। यह तो स्कूल है ना, स्कूल में रिद्धि सिद्धि की बात होती है क्या? पढ़ाई पढ़कर कोई डॉक्टर कोई बैरिस्टर बनता है। यह लक्ष्मी नारायण भी मनुष्य थे, फर्क क्या है, परंतु पवित्र थे, इसलिए उन्हों को देवी देवता कहा जाता है। पवित्र जरूर बनना है, बाबा कहते जरूर हंड्रेड परसेंट, नहीं बनेंगे तो मार से भी बनना ही पड़ेगा। यह है ही पतित पुरानी दुनिया। मनुष्य तो समझते हैं पुरानी दुनिया होने में लाखों वर्ष पड़े, कलयुग के बाद ही सतयुग आएगा। अभी तुम हो संगम पर, इस संगम का किसको भी पता नहीं है। सतयुग को लाखों वर्ष कह देते, यह बातें बाप आकर समझाते, दूसरा कोई समझा न सके क्योंकि जानता ही नहीं है, तो कैसे समझाएगा। उनको कहा जाता है सुप्रीम सोल। किसको? बाप को, परम आत्मा, सुप्रीम सोल। आत्माओं के बाप को बाबा कहेंगे, दूसरा कोई नाम होता नहीं। बाबा किसको कहेंगे? कोई शरीरधारी को नहीं, आत्माओं का जो बाप है, जो सबका बाप है, उनको ही बाबा कहेंगे। बाबा का नाम है शिव। शिव के मंदिर में भी जाते हैं। परमात्मा शिव को निराकार ही कहा जाता है, इसलिए कहते हैं ना, ब्रह्मा देवताय नमः, विष्णु देवताय नमः, शंकर देवता ने शिव के लिए परमात्मा निराकार, उसका मनुष्य शरीर नहीं है। तुम आत्मा ये यहाँ पाठ बजाने आती हो, तब तुमको मनुष्य शरीर मिलता है। जब हम ऊपर है, परमधाम में है, तो आत्मिक स्वरूप है, आत्मा जैसा परमात्मा है वैसा ही हमारा स्वरूप है। यहाँ आते हैं पार्ट प्ले करने के लिए शरीर मिलता है। वह है शिव तुम हो शालिग्राम। शिव और शालिग्रामों की भी पूजा होती है क्योंकि चैतन्य में होकर गए हैं। बाबा बच्चों को नमस्ते क्यों करता है? क्योंकि बच्चे डबल पूज्य बनते हैं, बाप सिंगल पूज्य। हमारी पूजा देवताओं के रूप में एज वेल एज शालिग्राम के रूप में होती है। इसलिए बाबा याद दिला रहा है, चैतन्य में बने होकर गए हैं, कुछ करके गए हैं, तब उनका नामाचार गाया जाता है अथवा पूजे जाते हैं। है ना? गायन योग्य, पूजन योग्य, क्या कुछ करके गए, कुछ कर्म किया इसलिए तो बने हैं। आगे जन्म का तो किसको पता नहीं है। लक्ष्मी नारायण आगे क्या थे, राधे कृष्ण आगे क्या थे, कुछ भी पता नहीं है। इस जन्म में तो गायन करते हैं, देवी देवताओं को पूछते हैं। इस जन्म में तो बहुत लीडर्स भी बन गए, है ना? कोई अपने को भगवान कहने वाले, कोई क्या कहने वाले। जो अच्छे अच्छे साधु संत आदि होकर गए हैं, उनकी स्टैम्प भी बनाते क्यों? नामाचार के लिए, नाम उसका हो जाए दुनिया के अंदर। कोई भी महान व्यक्ति होता है, महात्मा गांधी जैसे, तो क्या नामाचार के लिए सब कुछ है। यहाँ फिर सबसे बड़ा नाम किसका गाया जाता है? Question number one. Question number दो, सबसे बड़े ते बड़ा कौन है? आंसर बाबा देता है, ऊंचे ते ऊंच तो एक भगवान ही है, दूसरा कोई इससे ऊंचा हो ही नहीं सकता है। वह है निराकार और उनकी महिमा बिल्कुल अलग है। जो देवी देवताओं की महिमा है उससे बिल्कुल अलग। देवताओं की महिमा अलग है, मनुष्यों की अलग है। मनुष्य को देवता नहीं कह सकते, मनुष्य तो भिखारी है, मांगने वाले है। देवता कभी मांगते नहीं है, सदा देते रहते। देवताओं में सर्वगुण थे, लक्ष्मी नारायण होकर गए हैं ना, इसलिए तो गाते सर्वगुण संपन्न। वे पवित्र थे, विश्व के मालिक थे, उनकी पूजा भी करते हैं। क्यों? क्योंकि पवित्र पूज्य है। क्यों पूजा होती? क्योंकि प्योर है। अपवित्र को पूज्य नहीं कहेंगे, अपवित्र सदैव पवित्र को पूजते हैं। द्वापर से क्यों पूजना चालू किया? क्योंकि अपवित्र बने। अपवित्र सदैव पवित्र को पूजते हैं। लॉ है ड्रामा। कन्या पवित्र है तो पूजी जाती। बाबा इमीडिएट एग्जाम्पल देते। पतित बनती है तो सबको पांव पड़ना पड़ता है। इस समय सब है पतित, सतयुग में सब पावन थे। वह है ही पवित्र दुनिया। कौन? सतयुग। और कलयुग है पतित दुनिया। तब तब ही पतित पावन बाप को बुलाते हैं। क्यों बुलाते हैं?
पतित से पावन बनने के लिए। जब पवित्र है तब नहीं बुलाते, कहते ना सुख में सिमरन दुख में सिमरन सब करे सुख में करे नहीं, कोई बुलाता नहीं है वहाँ। क्यों? पवित्र है तो सुखी है। बाप खुद कहते हैं मुझे सुख में कोई भी याद नहीं करते, भारत की ही बात है, दुनिया की छोड़ा भारत की ही बात है। बाप आते ही भारत में है, एक ही जन्म से बाबा का अवतरण का स्थान है, एक ही भारत। भारत ही इस समय पतित बना है, भारत ही पावन था। टुकड़े हो गए धीरे धीरे और पतित बन गया। पावन देवताओं को देखना हो तो जाकर मंदिर में देखो, देवता ये सब है पावन, उनमें जो मुख्य मुख्य हेड है उन्हों को मंदिरों में दिखाते हैं, तैतीस करोड़ को नहीं दिखाते हैं। जो मुख्य मुख्य है राधे कृष्ण लक्ष्मी नारायण राम सीता आदि, जो मुख्य मुख्य है जिसके आधार पर पूरी की पूरी राजाएं चलती है, गद्दियाँ चलती है, उनको ही मंदिरों में दिखाते हैं। इन लक्ष्मी नारायण के राज्य में सब पावन थे, यथा राजा रानी तथा प्रजा, इस समय सब पतित है। राजा रानी हो या प्रजा हो, सब एक ही जैसे। सब पुकारते हैं हे पतित पावन आओ, हे लिबरेटर आओ, पुकारते हैं ना सब। जो हिंदुइज्म है तो जो देवी देवता धर्म के ओरिजिनल है वो कहेंगे पतित पावन, बाकी कहेंगे लिबरेटर। मांगना भी नहीं आएगा दूसरी आत्माओं को, क्योंकि संस्कार ही नहीं है। सन्यासी कभी श्री कृष्ण को भगवान व ब्रह्म नहीं मानेंगे। वह समझते हैं भगवान तो निराकार है, उनका चित्र भी निराकार तरीके से पूजा जाता है। जितने भी सन्यासी देखो ओरिजिनल शिव को मानते हैं, ज्योति को मानते हैं। जहाँ जहाँ भी जाओ पूछो तो साकार को नहीं मानते वो लोग। उनका एक्यूरेट नाम शिव है, मगर वो शिव शंकर को मिला देते हैं क्योंकि ज्ञान नहीं है। तुम आत्मा जब यहाँ आकर शरीर धारण करती हो तो तुम्हारा नाम रखा जाता है। शरीर के ऊपर ही नाम पड़ते, चौरासी जन्म चौरासी नाम। आत्मा अविनाशी है, शरीर विनाशी है। आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा जाकर लेती है। चौरासी जन्म तो चाहिए न, चौरासी लाख नहीं होते। कितना बुद्धिशाली से बुद्धि से काम किया, जन्म भी बढ़ा दिए तो ड्रामा भी लंबा चौड़ा कर दिए। बाबा कहते हैं चौरासी जन्म है पाँच हजार वर्ष में। तो बाप समझाते हैं यही दुनिया सतयुग में नई थी, राइटियस दुनिया थी, सतयुग था।
सत मतलब राइटियस, ट्रुथ। यही दुनिया फिर अनराइटियस बन जाती है। वह है सच खंड, सब सच बोलने वाले होते हैं, वहाँ झूठ चलता ही नहीं। भारत को सच खंड कहा जाता है, झूठ खंड ही फिर सच खंड बनता है। सच्चा बाप ही आकर सच खंड बनाते हैं, बाप के सिवाय कोई बना नहीं सकता। कल सुना ने Supreme कैसे है, आत्मा भी क्वालिटी हम Supreme है, इक्विवेलेंट टू God है। किसी भी दूसरी आत्मा को God की, परमात्मा भगवान की उपमा नहीं दी जाती एक्सेप्ट देवताओं को। इसलिए बाबा कहते हैं सचखंड बनाते हैं सच्चा बाप ही, उसको सच्चा पातशाह ट्रुथ कहा जाता है, यही झूठखंड। मनुष्य तो कहते हैं वह है झूठ, सेंसिबल बुद्धि है देवता, ये उन्हों को मनुष्य पूछते हैं। अकलमंद और बेअकल कहा जाता है ने, अकलमंद कौन बनाते हैं, फिर बेअकल कौन बनाते हैं, यह भी बाप बताते, दूसरा कोई बता ही नहीं सकता ये चीज। अकलमंद सर्वगुण संपन्न बनाने वाला है बाप, वह खुद आकर अपना परिचय देते हैं, क्योंकि हमें पता ही नहीं है नाम रूप देश काल कुछ भी, किसी को भी खुद आना पड़ता है खुदा को। जैसे तुम आत्मा हो फिर यहाँ शरीर में प्रवेश कर पाठ बजाते हो, मैं एक ही बार इनमें प्रवेश करता हूँ। तुम जानते हो वह है ही एक, फिक्स है उनका भागीरथ भाग्यशाली रथ, वो कभी भी बदली नहीं होता है। उनको ही सर्वशक्तिमान कहा जाता है, एक ही है वो, दूसरा कोई मनुष्य नहीं जिसको हम सर्वशक्तिमान कहें। लक्ष्मी नारायण को भी नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि उन्हों को भी शक्ति देने वाला कोई है। पतित मनुष्य में शक्ति हो न सके। आत्मा जो आत्मा में जो शक्ति रहती है वह फिर आहिस्ते आहिस्ते डिग्रेड होती जाती है, अर्थात आत्मा में जो सतो प्रधान शक्ति थी वह तमो प्रधान शक्ति हो जाती है। जैसे जैसे सुख भोगते हैं, यूज़ करते हैं कोई भी चीज़ का, बैटरी का, तो पावर डाउन ही होगी, इसलिए तमो प्रधान शक्ति हो जाती है। बाबा एग्जाम्पल देते हैं, जैसे मोटर का तेल खलास होने से मोटर खड़ी हो जाती है, पेट्रोल, यह बैटरी घड़ी घड़ी discharge नहीं होती है, इनको पूरा टाइम मिला हुआ। अभी तो इलेक्ट्रिक कारें भी आ गए, मगर जो भी है फ्यूल जो भी है, कलयुग अंत में बैटरी ठंडी हो जाती है। बाबा कहते हैं उस कार की तरह नहीं, वहाँ तो बैटरी फेंक देनी पड़ती है, डाउन पूरी हो जाती है। तो अब कहते आत्मा तो क्या है? लिविंग बैटरी है, अजर अमर अविनाशी है, पूरा का पूरा चार्ज और डिस्चार्ज होती ही रहती है, कभी मिटती नहीं है। मगर कलयुग में ठंडी हो जाती है। पहले जो सतो प्रधान विश्व के मालिक थे, अभी तमो प्रधान है, तो ताकत कम हो गई है। द्वापर से इन्वेडर्स आए, क्यों हमारे पर राज्य किया? क्योंकि हमारी ताकत कम हो गई थी। उससे और नीचे उतरे कलयुग में और कम हो गई, तो यूरोपियन लोग आए, उसने भी हमारे पर राज्य किया, क्योंकि ताकत चली गई, शक्ति नहीं रही है। वर्थ नॉट पेनी बन जाते। भारत में देवी देवता धर्म था तो वर्थ पाउंड थे। रिलीजन ही इज माइट कहा जाता है, दुनिया में भी मानते हैं, मगर वो रिलीजन नहीं जो हमने बनाए हो। परमात्मा कहते हैं रिलीजन क्या है? शांति, आत्मा का स्वधर्म, वो रिलीजन। शक्ति नहीं रही है बाबा, कुछ नहीं रहा। देवता धर्म में ताकत है, विश्व के मालिक है। क्या ताकत थी? अब क्वेश्चन कर रहा है, कोई लड़ने आदि की ताकत नहीं थी। ताकत मिलती है सर्वशक्तिवान बाप से। ताकत क्या चीज है? बाप समझाते मीठे मीठे बच्चों, तुम्हारी आत्मा सतो प्रधान थी, अब तमो प्रधान है। विश्व के मालिक बदले विश्व के गुलाम बन गए, है ना? स्लेवरी, एक अंग्रेज ने क्या क्या कर दिया, क्यों पूरी सिस्टम ही बदल दी, भारत को गुलाम बना दिया लॉर्ड मैक्यूले। इसलिए बाबा कहते हैं गुलाम बन गए विश्व के। बाप समझाते हैं ये पांच विकार रूपी रावण तुम्हारी सारी ताकत छीन लेते हैं, इसलिए भारतवासी कंगाल बन पड़े। कोई अंग्रेज या तो कोई इन्वेडर्स ये वो नहीं करते, हमारी ताकत ऑटोमेटिक कम हो जाती, इसलिए वो नई आत्मा ये पावरफुल आती है, हम कंगाल बन जाते हैं। ऐसे मत समझो साइंस वालों में बहुत ताकत है, वह ताकत नहीं है, यह रूहानी ताकत है, कोई फिजिकल बात नहीं है, जो सर्वशक्तिवान बाप से योग लगाने से मिलती है। साइंस और साइलेंस की इस समय जैसे लड़ाई है। किसकी लड़ाई है? सुनो, साइंस और साइलेंस। साइंस फिजिकलिटी है, साइलेंस पूरी की पूरी क्या है? सटल चीज़ है, स्पिरिचुअलिटी। इसलिए बाबा कहते हैं लड़ाई है। साइंस क्या करता है? माया के रूप में साइंस सब फैसिलिटी दिए, माया खड़ी है। साइलेंस क्या है? माया से परे ले जाते, कंपेयर करना पूरा का पूरा। बाप को याद कर अपने को शरीर से डिटैच कर देते हो, ये है रूहानी ताकत। भक्ति मार्ग में भगवान के पास जाने के लिए तुमने बहुत माथा मारा है, परंतु सर्वव्यापी कहने के कारण रास्ता मिलता ही नहीं। सब में कह दिया तो ढूंढेंगे कहाँ, कहाँ जाएंगे?
तमो प्रधान बन गए तो यह पढ़ाई है। पढ़ाई को शक्ति नहीं कहेंगे। बाप कहते हैं, पहले तो पवित्र बनो और फिर सृष्टि का चक्र कैसे कैसे फिरता है उनकी नॉलेज समझो। पवित्र बनो कब तक? तीन ही लेसन में पवित्र बनने की बात है, जिसको हम प्राइमरी बेसिक कोर्स कहते हैं। फिर सृष्टि चक्र को जानो, नॉलेज को समझो आगे। नॉलेजफुल तो बाप ही है, इसमें शक्ति की बात नहीं है। बच्चों को यह पता नहीं है कि सृष्टि चक्र कैसे फिरता है। तुम actors पार्टधारी होने, यह बेहद का ड्रामा है। आगे मनुष्यों का नाटक चलता था, उसमें अदली बदली हो सकती है। जो प्ले करते हैं, जो नाटक करते हैं, जो ड्रामा करते हैं उसमें। अभी तो फिर वाइस्कोप बने, एक बार रील बन गई, वही रील चलती रहती है। बाप को वाइस्कोप का मिसाल दे समझाना सहज होता है, क्योंकि हूबहू रिपीट होता है। इसलिए वह छोटा वाइस्कोप जो तीन घंटे का, दो घंटों का जो थिएटर में दिखाते हैं, ओ यह है बड़ा जो पूरी सृष्टि का पाँच हजार साल का। नाटक में actors आदि को चेंज कर सकते हैं, यह तो अनादि ड्रामा है, मतलब actors चेंज नहीं होते हैं यहाँ। एक बार जो शूट हुआ है वह फिर बदल ही नहीं सकता, बदल नहीं सकता। यह सारी दुनिया बेहद का वाइस्कोप है, मूवी है। शक्ति की कोई बात ही नहीं है। अम्बा को शक्ति कहते हैं, परंतु फिर भी नाम तो है ने, शक्ति का क्या मतलब, कोई बात नहीं है। उनको अम्बा क्यों कहते हैं? क्वेश्चन नंबर वन। दूसरा, क्या करके गई है? अभी तुम समझते हो कि उच्चते ऊंचे है अम्बा और लक्ष्मी। अम्बा ही फिर लक्ष्मी बनती है। दुनिया में अम्बा और लक्ष्मी का कोई कनेक्शन ही नहीं है, पता ही नहीं। यह भी तुम बच्चे ही समझते हो। तुम नॉलेजफुल भी बनते हो और तुमको पवित्र पवित्रता भी सिखलाते हैं। वह पवित्रता आधा कल्प चलती है। बाबा पढ़ाते हैं धीरे धीरे करके पावरफुल पवित्र बना देते हैं। फिर बाप ही आकर पवित्रता का रास्ता बताते। जब हम भटक जाते हैं, पूरे पतित बन जाते हैं, उनको पुकारते हैं तो वो अपने समय पर आ ही जाता है और हमें पतित से पावन, मतलब वो पतित पावन हमें पावन बनाता है। उनको बुलाते ही इस समय के लिए है कि आकर रास्ता बताओ और फिर गाइड भी बनो। वह है परम आत्मा परमात्मा। Supreme को पढ़ाई से, Supreme की पढ़ाई से आत्मा Supreme बनती है ना, Supreme.
कल था ना मुरली आज के मुरली में एकदम क्लियर था। Supreme पवित्र को कहा जाता है। अभी तो पतित हो, बाप तो एवर पावन है। फर्क है ने, वह एवर पावन ही जब आकर सबको वर्षा दे और सिखलाए, तब तक कोई पावन बन नहीं सकता, तब तक कुछ भी सीख नहीं सकते पवित्रता के बारे में। इसलिए बाबा का जब तक सिखलाए नहीं तब तक कैसे बने। इसमें खुद आकर बतलाते कि इसमें ब्रह्मा के तन में कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, मुझे रथ तो जरूर चाहिए, नहीं तो आत्मा बोले कैसे। रथ भी मशहूर है, गाते हैं भाग्यशाली रथ, जिसको कहते हैं भागीरथ। तो भाग्यशाली रथ है मनुष्य का, घोड़े गाड़ी की बात नहीं है। जो दिखाते हैं गीता में ऐसी कोई बात ही नहीं है। मनुष्य का ही रथ चाहिए जो मनुष्यों को बैठ समझाए। कोई प्राणी में एक एंटर होगा तो एनिमल की भाषा मनुष्य कैसे समझेगा, बोलेगा कैसे वो। उन्होंने फिर घोड़े गाड़ी बैठ दिखा दी है। भाग्यशाली रथ मनुष्य को कहा जाता है। यहाँ तो कोई कोई जानवर को भी बहुत, जानवर की भी बहुत अच्छी सेवा होती है। देखो मनुष्य से भी ज़्यादा, जो मनुष्य की भी नहीं होती, कुत्ते को कितना प्यार करते, सुनो, घोड़े को गाय को भी प्यार करते हैं, कुत्तों की एग्जीबिशन लगती है। देखो बाबा सब कुछ जानता है। यह सब वहाँ होते नहीं, कहाँ? लक्ष्मी नारायण सतयुग में। लक्ष्मी नारायण कुत्ते पालते होंगे क्या? अभी तुम बच्चे जानते हो इस समय के मनुष्य सब तमो प्रधान बुद्धि है, उन्हें सतो प्रधान बनाना है। क्यों पालते? तमो प्रधान बुद्धि हो गई। वहाँ तो घोड़े आदि ऐसे नहीं होते जो मनुष्य कोई उनकी सेवा करे, रेस में जो होता है वैसे। तो बाप समझाते हैं तुम्हारी हालत देखो क्या हो गई है, रावण ने यह हालत कर दी है, यह तुम्हारा दुश्मन है, दूसरा कोई दुश्मन नहीं है। परंतु तुमको पता नहीं है कि इस दुश्मन का जन्म कब होता है, रावण का जन्म बाबा आकर बताता है। शिव के जन्म का भी पता नहीं है तो रावण के जन्म का भी पता नहीं है। दोनों के कंपैरिजन करो, राम सॉरी रावण और राम, राम मतलब शिव बाबा। बाप बतलाते हैं त्रेता के अंत और द्वापर के आदि में रावण आते हैं। उनको दस शीश क्यों दिए हैं, हर वर्ष क्यों जलाते, यह भी जानते नहीं है। अभी तो मनुष्य से देवता बनने के लिए पढ़ते हो, जो पढ़ते नहीं वह देवता बन न सके। वह फिर आएंगे तब जब रावण राज शुरू होगा। अभी तुम जानते हो हम देवता धर्म के थे, अब फिर सैपलिंग लग रहा है।
बाप कहते हैं मैं हर पाँच हजार वर्ष बाद तुमको आकर ऐसा पढ़ाता हूँ। इस समय सारे सृष्टि का झाड़ पुराना है, पूरा का पूरा मनुष्य सृष्टि का जो झाड़ है जीनियोलॉजिकल ट्री पुराना। नया जब था तो एक ही देवता धर्म था, फिर धीरे धीरे नीचे उतरते हैं। आजकल मोर देन फोर थाउजेंड रिलीजन। बाप तुम्हें चौरासी जन्मों का हिसाब बताते क्यों? क्योंकि बाप नॉलेजफुल है ना, फुल ऑफ नॉलेज। हमारे में तो पंद्रह दिन पहले क्या क्या उसको भी भूल जाते हैं, नॉलेज की कोई बात ही नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिकलते बच्चों प्रति माता पिता BapDada का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता BapDada को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सारे पहली पॉइंट, साइलेंस का बल जमा करना है। लड़ाई किसकी है? साइंस और साइलेंस की। साइलेंस बल से साइलेंस की दुनिया में जाना है। साइंस की दुनिया से साइलेंस की दुनिया में नहीं जा सकते। बाप की याद से ताकत लेकर गुलामी से छूटना है, विकारों की गुलामी से, और विश्व का मालिक बनना है, स्वराज्य अधिकारी बन करके। दूसरी पॉइंट है, Supreme की पढ़ाई पढ़कर आत्मा को Supreme बनाना है। परमात्मा जैसी क्वालिटी शक्तियों में पवित्रता के ही रास्ते पर चल, पवित्र बनकर दूसरों को बनाना है, गाइड बनना है। अपना जो एक्सपीरियंस है शेयर करना है, दूसरों को भी आगे बढ़ाना है। आगे बढ़ाएंगे तो ब्लेसिंग्स मिलेगी और, और ही लिफ्ट मिल जाएगी। आज का वरदान है अल्प को जानने परमात्मा को और पवित्रता के स्वधर्म को अपनाने वाले और purity धारण करने वाले विशेष आत्मा भव। जो परमात्मा को जानते हैं और पवित्रता अपनाते वही विशेष आत्मा बन सकते हैं। तो बाबा समझाते हैं, BapDada को खुशी होती है कि मेरा एक एक बच्चा विशेष आत्मा है, चाहे बुजुर्ग है, अनपढ़ है, छोटा बच्चा है, कोई भी हो, युवा है या प्रवृत्ति वाला है, लेकिन विश्व के आगे विशेष है। दुनिया में चाहे कोई कितने भी बड़े नेता हो, अभिनेता हो, वैज्ञानिक हो, लेकिन अल्प को नहीं जाना तो क्या जाना। आप निश्चय बुद्धि हो, फलक से कहते हो कि तुम ढूंढते रहो, हमने तो पा लिया। प्रवृत्ति में रहते पवित्रता के स्वधर्म को अपना लिया तो पवित्र आत्मा विशेष आत्मा बन गई।
आज का स्लोगन है, जो सदा खुशहाल रहते हैं वही स्वयं को और सर्व को प्रिय लगते हैं। अच्छा, ओम शांति।